Hi guys, welcome back to my YouTube channel and I hope आप सभी लोग अपनी अपनी जिंदगी में बहुत ज़्यादा अच्छे करेंगे। आज के इस वीडियो के अंदर मैं आप लोगों को बताने वाला हूँ कि आप वैक्सीनेशन के लिए, मतलब जो Covid Vaccination है उसके लिए किस तरीके से अप्लाई कर सकते हो। बट ऑब्वियसली ये जो चीज़ है ये सिर्फ और सिर्फ सिक्सटी ईयर्स के अबाव वाले लोगों के लिए है। तो इस वीडियो के अंदर मैं आपको बताऊंगा कि आप लोग घर बैठे ही उन लोगों के लिए स्टेप बाय स्टेप किस तरीके से प्रॉपर रजिस्ट्रेशन कर सकते हो। So let's get started.
Okay, तो अभी हम लोग आ चुके हैं मेरे फ़ोन की स्क्रीन की तरफ और यहाँ पे आप देख सकते हो कि मैंने ये आरोग्य सेतु एप्लीकेशन है वो इंस्टॉल किया हुआ है। अगर आप लोगों के पास आरोग्य सेतु है तो आपको उसे एक बार सिर्फ और सिर्फ अपडेट कर लेना है, that's it. तो मैं इसे ओपन कर लेता हूँ। जैसे मैं यहाँ पे ओपन करता हूँ ना, तो यहाँ पर आपको ये एक नया ऑप्शन दिखाई देगा। ऑलराइट, पहले ये ऑप्शन नहीं आता था पर अभी ये अपडेट के बाद आपको दिखाई देगा। तो जैसे ही मैं इसके ऊपर क्लिक करूँगा ये आपको चार ऑप्शंस यहाँ पे नज़र आ जाएंगे। ऑलराइट, इन चारों ऑप्शंस में से आपको ये जो सेकंड वाला ऑप्शन है इसके ऊपर क्लिक करना है और रजिस्टर नाउ को प्रोसीड करना है। ऑलराइट, अब फर्स्ट ऑफ ऑल आपको यहाँ पे आपको मोबाइल रजिस्टर करना पड़ेगा, मतलब जिनके लिए आपको रजिस्टर करवाना है उनका मोबाइल नंबर यहाँ पे आपको डालना पड़ेगा। ऑलराइट, तो यहाँ पर मैं अपनी मॉम के लिए रजिस्टर कर रहा हूँ, तो मैं उनका जो मोबाइल नंबर है वो यहाँ पे डालता हूँ। जैसे ही आप नंबर डाल दो, यहाँ पर आपको करना है प्रोसीड टू वेरीफाई, और प्रोसीड टू वेरीफाई करने के बाद आपको एक ओटीपी आएगा उसी नंबर पे जो नंबर यहाँ पे आपने डाला हुआ है। तो मैं वेट कर लेता हूँ उस ओटीपी के लिए। अब यहाँ पर मैंने ये जो ओटीपी है वो डाल लिया है। अभी मैं क्लिक टू वेरीफाई करूँगा और मेरा ओटीपी जो है वो वेरीफाई हो चुका है। अब यहाँ पे आपको कुछ डिटेल्स डालनी है। सबसे पहली इंपॉर्टेंट चीज़ यहाँ पे आपको जो पहला ऑप्शन आता है सिलेक्ट का, यहाँ पर आपको सिलेक्ट करना है कि आप जब वैक्सीनेशन लेने जाओगे तो इनमें से कौन सा डॉक्यूमेंट आप वहाँ पे लेके जाओगे। मेरे केस में मैं अपनी मॉम का जो आधार कार्ड है उसे लेके जाऊँगा। अब यहाँ पे आप देख सकते हो कि जो फ़ोटो आईडी नंबर है, beneficiary name, year of birth date and gender, ये सारी की सारी चीज़ें आधार कार्ड के हिसाब से, मतलब जो डॉक्यूमेंट आप वहाँ पे लेके जाओगे, आधार कार्ड हो, पैन कार्ड हो, उसी हिसाब से सारी चीज़ें आपको यहाँ पे फिल करनी है। तो मैं फटाफट से यहाँ पे सारी चीज़ें फिल करता हूँ। अब यहाँ पर मैंने डिटेल्स डाल दिए हैं दोनों। ये मेरी मॉम का है इसलिए मैंने फीमेल डाला है। अब जो डेट ऑफ बर्थ है वहाँ पर अगर मैं क्लिक करूँ तो, और अगर मैं समझो मेरा बर्थ डेट डालूँ तो देखिए यहाँ पे आपको लिख के आता है कि 45 ईयर्स से ऊपर के ही लोग यहाँ पर रजिस्टर कर सकते हैं फ़िलहाल के लिए। तो मैं अभी मेरे जो मॉम का बर्थ डेट है वो डाल लेता हूँ। अब देखिए जैसे ही मैंने यहाँ पे मेरी मॉम का जो है वो डाला और यहाँ पे मुझे कुछ इन्फॉर्मेशन आ रही है, वो ये है कि अगर आपका जो सिटीज़न है वो 45 टू 60 के बीच में है और उसको किसी तरह का कोई डिजीज़ है तो वही अप्लाई कर सकते हैं वैक्सीनेशन के लिए। अदरवाइज 65 के 60 के अबाउट जितने भी लोग हैं वो लोग इजीली इस प्रोसेस को फॉलो कर सकते हैं। तो मेरी मॉम के लिए कोई भी ऐसा इशू नहीं है, उन्हें डायबिटीज़ वगैरह कुछ भी नहीं है। तो मैं यहाँ पर गो बैक करूँगा। अगर आपके केस में कुछ भी है या फिर जो 45 से ऊपर है जिनको डायबिटीज़ वगैरह ये सारी चीज़ें हैं तो वो लोग इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं।
मैंने मेरे डैड का कर दिया था, अब मेरे में मॉम का कर रहा था तो मुझे ये वाला एक मैसेज आया, तो मैं गो बैक करूँगा। तो यही सिंपल प्रोसेस है आप जो फॉलो कर सकते हो कोवैक्सीन के लिए, मतलब वैक्सीनेशन के लिए अप्लाई करने का जो प्रोसेस है वो ये है, सिंपल एंड बेस्ट है।
तो गाइस आप लोगों ने देख लिया कितने सिंपल और इजी प्रोसेस है, तो इसे आप अच्छी तरीके से फॉलो कीजिए और जो लोग 60 के अबव है उन लोगों के लिए आप रजिस्टर कर सकते हो। जैसे कि मैंने आप लोगों को वीडियो के अंदर भी बताया कि जो लोग 60 के अंडर है, मतलब 45 से लेकर 60 ईयर्स के बीच में जो लोग हैं उन लोगों को अगर समझो डायबिटीज वगैरह इस तरीके की कोई भी चीज़ें है या मेडिकल कंडीशन है वो लोग ले सकते हैं। पर 60 ईयर्स के ऊपर जितने भी लोग हैं वो डायरेक्टली जाके ले सकते हैं। आप चाहे तो एप्लीकेशन में से भी कर सकते हैं या फिर आपके नज़दीक में कोई अगर गवर्नमेंट हॉस्पिटल है वहां पर भी जाके आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हो। तो गाइज आई होप आपको ये जो पूरी इन्फॉर्मेशन जो मैंने इस वीडियो के अंदर बताई है वो आपको अच्छी लगी होगी। अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो लाइक कीजिए, बहुत अच्छी लगी सब्सक्राइब कीजिए। Hope in my next video, till then take care, bye bye.